एसके साथ एसी दरिंदगी हुई कि पूरा देश शर्मसार है। पुरे देश को कियो लब य creator किसी महिला डॉक्टर के साथ हूई यए घटना भर नहीं है। यह घटना किसी के साथ भी कहीं भी हो सकती है और कोई भी महिला इस तरह इसे तो शिकार हो सकती है। इसलिए इनको सबक सिखाना जरूरी है और इसके लिए ये ये आंदोलन उठखड़ा हुआ है उस आंदोलन को दबाने के लिए जिस तरह की कोशिशे हो रही है उससे तो जरूर लगता है कि इसके पीछे निश्चित रूप से कुछ बड़े चेहरे होंगे ऐसा कम से कम लगता है अब जो सच क्या है वो तो जाच में सामने आएगा फिलाल जगदिश शर्मा का रुख करते हैं जगदिश जी आपकी पार्टी आप तो प्रेंका गांधी के भी बहुत करीबी हैं और आपकी नेता कहती है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ वह यहां जो लड़ रही लड़कियों के लड़कियों के लिए ही तो लड़ रही है उन्ही के सुरक्षा के लिए लड़ रही है उन्ही के इंसाफ के लिए लड़ रही है यहां पर प्रेंका गांधी का खुन क्यों नहीं खौलता यह सवाल क्यों उनके मन में नहीं आता कि हां लड़कियों की इस होसकती है और कोई पार्टी इसका समर्था नहीं करती है हरे समय समय पे और बताते हो जो चल रहा है और मैं समझता हूँ हमारे आजरने परधान मंतरी जी के पास मामला आ गाया है सीबैक एंडर आ गिया है एक दो दिन में देखना फांसी होई जाएगी हमें थोड़ा इंजार करना चाहिए कातिल को पकल लिया मुल्जिम को पकल लिया है और हंड़र परसंट हमारी ये जो सरकार है बहुवली सरकार है फासी देगी मैं समर्थन करता हूं अपने परधान मत जी अपाद इंजार कर रहा हूं कि दोस्ती को छोड़ना नहीं है किसी किम्बत में नहीं कर है और जाच को लेकर सवाले है कि कोलकाता पुलिस ने इस जाच को गलत दिशा देने की कोशिश की कोलकाता पुलिस ने गैंग रेप की घटना को रेप बताने की कोशिश की कोलकाता पुलिस ने एक मर्डर की घटना को सुसाइड बताने की कोशिश की सवाल उसको लेकर उ प्रदान मंतरी का मामला है कि अगर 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 प्रदान मंतरी का मामला तो जगदीश शर्मा जरा जो हाइप जो कोलकाता हाइप कोट ने कहा जो बंगाल सरकार के बारे में कहा पश्चिम बंगाल सरकार के बारे में जो कोलकाता हाइप कोट ने कहा उसी पर दो लाइन बोल दीजी कि भाई यह सरकार के यहां ऐसा लगता है कि सारी स्टेट मस्चिनरी फेल होगे उसने कहा कि कोलकाता पुलिस तो सबूतों के साथ भी छेड़ चाल कर सकती है किस तरह की अबजर वेसान है जगदीश शर्मा रंजी जी आज तो आज तो मापका समस्थन कर रहा हूं बजब उत्तर पर देश में बिलडोज़ चलाके सरकार बदला ले लेती है घर तोड़ देती हो भी तो सरकार के काम है कोट का दोड़ी काम है तो कोट तो है कहां कोट बिचारा देख रहा है मुगदस बनके क्या हो रहा देश में हमारे बहुबली परधान मंतिर से देश को मीद है खुरी भाते जनता पार्टी के नेता जिस तरह जो रोड़ पे मुझे लगता है एक दो दूने फासी हो जाएगी और होनी भी चाहिए जगदीश शर्मा यही क समझ लेगी आपकी बजबूरी समझ लेगी तो आप कुछ भी बोल रहे हैं ना जगदीश शर्मा मैंने जो कहा, मैंने जो कहा, वह सपस्च तोर पे कहा, कोई छुपा के नहीं कहा, कोई इशारों में नहीं कहा, और मैंने ये कहा, कि भाई जिस तरीके से, जिस तरह की दरिंदगी हुई उस बेटी के साथ, और उसको इंसाफ दिलाने की जो बड़ी लड़ाई चल रही है, उस लडाई को दवाने की कोशिश हो रही है उसका गला-गोटने की कोशिश हो रही है गुंडे खड़े किये जा रहे हैं प्रदरसंकारियों के खिराफ सवाल है जिसका की जवाब न ममता के पास और ना आपके पास तो किया रहा हूं आप मेरे पास है क्या है तो थोड़ा वेट करें पुलिस भी नहीं का ले कले जनार्दन अब माफ करिएगा जगदीश तर्म अपने अपने आपे में नहीं है आज आज कुछ भी बोल रहे हूं ममता काले हाँ मेईला की बारे में बात हो रही है उनलेख कि इस तरीके से इस तरीक आप दिकाईए इस तरीके से घिवन के उपर उसके दुराचार के ओपर गंडी और घडिया राजली ती मत कीजी आप लगी आप जग्वेघ्जु आप चल लागा शेचे जब आप बोल रहे थे मैं आपके बीच में नहीं भोल रही थी यह राजनेतिक विशा नहीं है यह एक आरत का विशे है एक माईला के साथ एक गैंग रेप का विशे है इसलिए आप इस तरीके से चिलाईए नहीं आप शब कीजिए बिल्कुल फासी होगी ठीक है और जिसको इंडिया लाइफ बचा रहा है उसको फासी होगी ठीक है ठीक है ठीक है एक मिट रूज़ जाईए मैं जरा आप मैं सुबरत मुखर जी के पास जाता हूँ जूट बें लगी ठीक है ठीक है ममता काले 20 सेकेंड में बात कतम करें हैं आपके पास आता हूँ रंजी जी मैं सिर्फ मैं एक सच्छा ही याद दिला मैं एक दो फैक्ट्स है रंजी जी एक जो यहां पर जो डॉक्र घोश है इस कॉलेज के जो प्रिंसिपल हुआ करते थे वहां पर उन्होंने ये बोला था कि उस लड़की को रात में अंदेरे में अकेले नहीं घूमना कि वहां को अकेले नहीं घूमना चाहिए कट तू मैं आज पूरे देश को कॉंग्रेस की भी सोच याद दिलाती हूं स्वर्गय श्रीमती शीला दिक्षित जी जब दिली की मुख्या मंत्री थी एक पत्रकार हुआ करती थी सौमिया रंगनातन इफ आम नोट रॉंग उनका सला देतें कि 8 बजे के बाद आप घर में गुसो और उसके बाद जगदीश जी जैसे लोग आखर के चिलाते हैं चीकते हैं महिलाओं के दुराचार व्याबिचार पर गंदी अफ़टिया राजनीती करते हैं अगर सचाई बोली जाए तो इनको मिट्चे लग जाती है शर् पिचारी के बारे में तो चिता कर दीजिए उसकी राख भी अभी तक ठंडी नहीं हो इसकी चिता ठंडी नहीं हुए और आप राजनीती कर रहे हो सुबरतमुखर जी जब हो गया जगदी शर्मा आपके पास ठीक है ठीक है आउँगा मैं फिर सुबरतमुखर जी आप से सिर्फ यह पूछ रहा हूँ यह पूछ रहा हूँ तो पहला चीज देखे नाई एक सवाल का छोटा साजवाब दिजे सर प्रदर्शन को रोकने के लिए उनको उनकी पहचान क्यों नहीं की गई उनको क्यों नहीं रोक पाई आपकी पुलिस एक मिनट, नौ लोग, दुनिये नौ लोग एरेस्ट हो गए, सारा कुछ हो रहा है, आप जो ये लोग बोल रहे हैं, सारे गलत है, गैंग रेप का कोई स्वाल अभी तक है नहीं, देखिए पहले ये है, क्या फैक्स चाहते हैं, फिक्शन चाहते हैं, और दूसरे तरफ आप क मुझे लगता है 90% जूट है, और आपने भी ठीक तरह कंड़क्ट नहीं क्या, क्योंकि आप पहली ममता को दोशी कर रहे हैं, ये गलत है, ऐसे नहीं करना चाहिए, दोशी नहीं सर, सवाल मैंने खड़े किये हैं, वो सवाल जिसका जवाब ममता बनरदी को देना ही चाहिए और आप कह रहे हैं कि 9 लोगों को गिरफतार किया गया, आप कंगारू कोट नहीं कर सकते।